हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबों के बीच। देखिए 20 सितंबर से Mithala University का B.Ed. 2nd year का एग्जाम स्टार्ट होने वाला है। देखिए तो हम आपका V V I question लेके आए हैं आपका Course 9 का। इससे पहले हम आपका कोर्स 8 का नॉलेज एंड करिकुलम का V V I question करा दिए हैं। जो नहीं देखेंगे, देखे होंगे वो देख लीजिएगा। देखिए <coughs> आपका Course 9 का नाम है Assessment for learning, यानी अधिगम का आकलन। देखिए लिखा हुआ है V V I question B.Ed. 2nd year 2021 Mithala University Darbhanga. देखिए इस, इसके बाद आपका कोर्स बच गया 10, उसके बाद 11 आपका ऑप्शनल पेपर होता है, उसमें बहुत का पीस एजुकेशन क्या रहता है आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा, जिनका मतलब ज़्यादा होगा हम वही उसी का हम V V I question करवा देंगे, समझे। और उसके बाद आपका लास्ट मेथड करवा देंगे। देखिए मेथड का एग्जाम पहले होता है, लेकिन हम मेथड का भी करवा देंगे, कोशिश करेंगे, समझे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, देखिए आप इसमें भी आपका 5 यूनिट पढ़ना है, 5 यूनिट में 10 क्वेश्चन रहेगा और उसमें से आपका 5 का जवाब देना है, समझे। देखिए एक और चीज़ बताते हैं कि देखिए यूनिट 1 में आपका आकलन से और मूल्यांकन से रिलेटेड एक क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा एग्जाम में, एकदम याद रखिएगा। इसीलिए आकलन और मूल्यांकन को अच्छा से पढ़ के जाइएगा, एकदम क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा आपके आकलन और मूल्यांकन से, समझे। तो देखिए पहला क्वेश्चन दिए हैं कि आकलन से आप क्या समझते हैं, इनके विभिन्न प्रकारों की उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। यानी कह रहा है कि आकलन से आप मतलब आकलन का वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, उसका सिद्धांत उदाहरण सब पढ़ लीजिएगा। नहीं आकलन का आप अच्छा से अध्ययन कर लीजिएगा, आपका एक क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, समझे। तो वही क्वेश्चन आपका है कि आकलन से आप क्या समझते हैं, इसके विभिन्न प्रकारों की व्याख्या उदाहरणों सहित करें। यानी what do you mean by assessment, assessment explain different types of assessment with example. दूसरा क्वेश्चन है कि मूल्यांकन को परिभाषित कीजिए, मूल्यांकन, मापन एवं आकलन के अंतर संबंधों की विवेचना कीजिए। देखिए एक और चीज़ बताते हैं, मूल्यांकन तो पढ़ लीजिएगा अच्छा से कि उसका अर्थ परिभाषा ये सब क्या है, प्रस्तावना। और देखिए एक और चीज़ आपको बताते हैं कि आकलन और मूल्यांकन में आपका अंतर पूछा था 2020 के एग्जाम में, तो हो सकता है आपकी बार आपका आकलन और मापन में पूछ सके, इसीलिए अंतर संबंध ये तीनों पढ़ लीजिएगा तो आप जोड़ के लिख सकते हैं, समझे। मापन, मूल्यांकन और आकलन के अंतर संबंधों की विवेचना कीजिए, यानी define evaluation, discuss the inter relationship between evaluation, measurement and assessment. आइए अब यूनिट 2 में आते हैं। देखिए यूनिट 2 में आपका अधिगम के लिए आकलन, या क्वेश्चन ऐसे ही पूछा है कि अधिगम के आकलन, अधिगम के लिए आकलन क्या है तथा अधिगम के आकलन तथा अधिगम का आकलन में क्या अंतर है, समझे। मतलब assessment for learning, assessment for मतलब learning, sorry assessment for learning, assessment for ऑफ नहीं, असेसमेंट ऑफ लर्निंग, समझे। ऑफ और फॉर में मतलब के लिए और का, मतलब इसमें अंतर पूछ देता है, समझे। तो उसको भी थोड़ा देख लीजिएगा। तो वही क्वेश्चन आपका रहेगा यूनिट टू में कि अधिगम के लिए आकलन यानी Assessment for learning, अधिगम का आकलन देगा तो असेसमेंट ऑफ लर्निंग यानी फॉर ऑफ याद रखिएगा। तो वही है कि अधिगम के लिए आकलन क्या है, इस आकलन में प्रयोग आने वाली विभिन्न उपकरणों का वर्णन करें, यानी कौन कौन उपकरण इस आकलन में उपयोग आती है, समझे। वही है कि what is assessment for in learning, describe the different tools which are use for assessment, मतलब आकलन में कौन कौन उपकरण का उपयोग करते हैं। और एक आप पढ़ लीजिएगा कि अधिगम के लिए आकलन तथा अधिगम का आकलन में क्या अंतर है, इसको भी आप देख लीजिएगा, समझे। आइए अब देखते हैं चौथा क्वेश्चन है कि समूह आकलन से आपका क्या तात्पर्य है, उपयुक्त उदाहरण उदाहरणों द्वारा वर्णन करें, यानी what do you mean by assessment is of group process, explain with suitable example. यानी इसमें आप एक अधिगम के लिए आकलन पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, और दूसरा पढ़ लीजिएगा समूह आकलन क्या है। और देखिए एगो एक्स्ट्रा में पढ़ लीजिएगा, देखिए बहुत वी वी आई आपका है कि स्वयं एवं सहपाठी आकलन से आप क्या समझते हैं, स्वयं मतलब सेल्फ असेसमेंट फॉर और तथा एक सहपाठी यानी पीर असेसमेंट, समझे, बहुत इंपॉर्टेंट है। Self and peer assessment for assessment पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आपका 2020 के एग्जाम में टीचर असेसमेंट पूछा हुआ था, समझे। तो आप स्वयं एंड पीर असेसमेंट पढ़ के ही जाइएगा, समझे। तो ये यूनिट टू हो गया। आइए यूनिट थ्री में आते हैं। देखिए ये तो क्वेश्चन बहुत भी भी आई है आपका, ये तो हर साल इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता ही पूछता है कि अधिगम के विभिन्न आयाम क्या है, संज्ञानात्मक अधिगम के आकलन किस प्रकार किया जाता है। देखिए क्वेश्चन ये जो पूछा गया है कि अधिगम के तीन आयाम होते हैं, संज्ञानात्मक, भावात्मक तथा उसको बोला जाता है इंग्लिश में परफॉर्मेंस, हिंदी में निष्पादन लर्निंग बोल सकते हैं, समझे। यानी तीन आपका होता है, वो देख लीजिएगा, तीनों आप पढ़ ही के जाइएगा, क्योंकि देखिए दो हज़ार तीनों नहीं पढ़िएगा। देखिए 2020 के एग्जाम में आपका भावात्मक अधिगम पूछा हुआ था, समझे। तो इक्कीस में आपका संज्ञानात्मक आने के एकदम चांस है कि संज्ञानात्मक अधिगम क्या है और संज्ञानात्मक अधिगम का आकलन किस प्रकार किया जाता है, समझे। तो वही अधिगम के विभिन्न आयाम क्या है, संज्ञानात्मक अधिगम के आकलन किस प्रकार किया जाता है, यानी what are the different dimension of learning, what do you mean by assessment for cognitive learning, how it assessment can be done. तो ये क्वेश्चन देख ही के जाइएगा, बहुत भी भी आई क्वेश्चन है आपका कि अधिगम के विभिन्न आयाम क्या है। ऐसे नहीं पूछेगा तो ऐसे भी पूछ सकता है कि अधिगम के संज्ञानात्मक आकलन, संज्ञानात्मक अधिगम क्या है, संज्ञानात्मक अधिगम के आकलन किस प्रकार किया जाता है, ऐसे भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है, समझे। या क्वेश्चन आएगा कि अधिगम के विभिन्न आयाम क्या है, ऐसे भी रह सकता है। फिर आपका छठा क्वेश्चन है कि शिक्षक के कौशलों का आकलन करने हेतु प्रयोग होने वाली निष्पादन उपकरण की विवेचना करें। मतलब शिक्षक के कौशल का आकलन आप कैसे करिएगा, उसके लिए निष्पादन यानी परफॉर्मेंस जो टूल्स होता है उसकी मतलब विवेचना कैसे कीजिएगा। यानी वही कह रहा है discuss the types of performance tool which we use for the assessment for the skill of teacher. और एक्स्ट्रा में एक पढ़ लीजिएगा कि ग्रेडिंग प्रणाली में सीबीएसई की भूमिका क्या है, विद्यार्थियों के आकलन में ग्रेडिंग प्रणाली के महत्व की व्याख्या कीजिए, समझे। तो ये भी आप पढ़ लीजिए कि what is the role of CBSE in grading system, explain the importance of grading system in student assessment. ये आपका यूनिट थ्री हो गया। आइए यूनिट फोर में आते हैं। देखिए यूनिट फोर में आपका मैथ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ देता है, तो बीस में आपका माद पूछा था, माद से, समझे। तो आप थोड़ा <clears throat> मैथ वाला देख लीजिएगा, माद माध्यिका बहुलक पढ़ के जाइएगा, समझे। तो क्वेश्चन आपको ये भी पूछ सकता है कि केंद्रीय प्रवृत्ति माप से आप क्या समझते हैं, आकलन में इसके उपयोगी की विवेचना कीजिए। यानी what do you understand by measure of central tendency, discuss their application in assessment. और आठवां है कि उपलब्धि परीक्षण, तो हम वीडियो भी इसका मिल जाएगा कि उपलब्धि परीक्षण की परिभाषा दे, इसके निर्माण के विभिन्न सोपानों का वर्णन करें। Define achievement test, describe the different step of it construction, समझे। और आप इसमें <clears throat> एक्स्ट्रा में एक देख लीजिएगा, एकदम एक क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, संचय अभिलेख सब क्वेश्चन रहता है कि संचय अभिलेख, प्रगति पत्र, पद विश्लेषण और रचनात्मक प्रतिपुष्टि, समझे, यानी प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक। तो इतना आप चार को पढ़ के ही जाइएगा। और इधर दो है आपका केंद्रीय प्रवृत्ति माप और उपलब्धि परीक्षण, समझे। तो यूनिट फोर भी हो गया आपका। आइए अब यूनिट फाइव आई क्वेश्चन को देखिए। ये वाला जो क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में किन्हीं दो पर संक्षिप्त कीजिए, इसको ऐसे ही पूछ सकता है कि प्रगति पत्र एवं संचय अभिलेख किस प्रकार छात्रों की निष्पत्ति के विश्लेषण एवं व्याख्या में महत्वपूर्ण है, चर्चा कीजिए, समझे। ये पूछे या इसे करके पूछे आप लिख सकते हैं, समझे। जो आपको पूछे उसको आप पढ़े रखिएगा तो कैसे भी क्वेश्चन करेगा आप लिख सकते हैं। अब लास्ट यूनिट में आपका है कि यूनिट फाइव है कि विद्यालय शिक्षा की वर्तमान आकलन प्रणाली का आलोचनात्मक विश्लेषण करें, यानी अभी जो विद्यालय शिक्षा की वर्तमान आकलन प्रणाली है उसका आलोचनात्मक विश्लेषण करना है। और दसवां आपका है कि निम्न में संक्षिप्त टिप्पणी लिखे, देखिए सीसी पढ़ ही के जाइएगा, सतत व्यापक मूल्यांकन, इसका ये वीडियो मिल जाएगा। दूसरा है तकनीक आधारित परीक्षा यानी टेक्नोलॉजी पर आधारित परीक्षा। तीसरा आपका है कंप्यूटर आधारित परीक्षा, मतलब कंप्यूटर पर जो परीक्षा होता है। और आपका डी, उसके बाद आपका सी नंबर प्रश्न बैंक छूट गया था, क्वेश्चन बैंक देख लीजिएगा क्या होता है। फिर आपका लास्ट है वस्तुनिष्ठता बनाम विषय निष्ठा, समझे। इतना क्वेश्चन आप देख के जाइएगा एग्जाम में, इसी से रिलेटेड आपका एग्जाम में क्वेश्चन है। क्वेश्चन घुमाए गए, क्वेश्चन छोड़िएगा नहीं, लिख के आइएगा, उसी से कोरिलेट करके जो क्वेश्चन बोल रहा है क्वेश्चन एग्जाम में छोड़िएगा नहीं। इसके बाद सी टेन का डाल देंगे। और देखिए एक और चीज़ बताते हैं, ऑप्शनल में कौन ज़्यादा सब्जेक्ट लेते हैं, समझे, उसका आप मतलब कमेंट कर दीजिएगा, उसी के अनुसार हम आपको बना देंगे वीडियो, समझे। Thank you.